लंबे समय सी दोस्तों अब तो इंडिया और चाइना के बीच भी रिष्टे काफी ज़दा खराब हो ही चुके हैं पहले तो दोस्तों पाकिस्तान को एक ऐसा देश ही माना जाता था जो इंडिया का दुश्मन है लेकिन अब इस लिस्ट में एक नया देश शामिल हो ही जुग है हम कह सकते हैं चाइना अलगी दोस्तों बहुत सारी लोग तो पहले से चाइना को पसर नहीं करते क्योंकि इंडिया की मार्केट में आपको जारत और परड़क्ट्स चाइना के ही देखने को मिलेंगे यही वज़ाए कि बहुत सारी लोग तो पिछले पांच सालों से यह लगा तर बोल रहे थे कि चाइना का स्मान इंडिया में बिल्कुल भी नहीं बिकना चाहिए और इंडिया की मार्केट में इंडिया के परड़क्ट्स यु उतारे जाएं 2020 में दोस्तो जब इंडिया चाइना की वार हुई तो इंडिया के 20 जवान शहीद हुए जिसके बाद दोस्तो टिक टॉक साहिप कई और भी एप्स को इंडिया में बैं की अगर इसके बाद ही दोस्तो इंडिया के लगबग सबी लोग लगबग पूरा देश ही दोस्तो चा हाल में चाइना का कभी साथ नहीं शोड़ेंगे तो चलिए यार वीडियो को शुरू करते और अभी अपनी कोल्डरिंग पॉपकॉंट सब कुछ यार तेयार रखो वैसे तो दोस्तो आज के दिन नियुक्लियर पावर का इस जमाना है जिसके चलते कि इसी भी देश की फाइट साथ लंबे समय तक चली नहीं सकती लेकिन दोस्तो ये बहुत ही जादा खराब बात अगी कि इसके जलते कोई भी देश कुछी सेकंड्स में दूसरे देश को बरबाद कर सकता है इसी लिए दोस्तो इंडिया और चाइना ने एक बहुत ही अच्छी नीती अपनाई हुई और इस नीती पर नाली के चलते ही दोस्तो इंडिया और चाइना दोनों में से कोई भी देश एक दूसरे के उपर पहले परमानू हमला बिलकुल भी नहीं करेगा और अगर फिर भी दोनों देशों में कभी नॉर्मल जुथ हुआ तो देखते हैं चाइना का यार साह देने के लिए कौन कौन आ गयाता है सबसे पहले दो दोस्तों चाहिना की स्पोर्ट में हर हाल में जिसको हाना है आप जानते हैं वो है पाकिस्तान जो चाहिना का पका दोस्त है लेकिने इंडिया का हमेशा से दोश्मन बना रहा है और इसी के बाद दोस्तों एंटी पाकिस्तानी होने के चलते इंडिया के साथ जो कंट्री आएगी वो है अफगानिस्तान दोस्तों यानी की चाहिना का साथ अगर पाकिस्तान देगा तो इंडिया का साथ देगा अफगानिस्तान हाला कि इस बात में तो यार कोई शक ही नहीं है कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा स्ट्रॉम कंट्री है अफगानिस्तान के मुकाबले युद दोस्तों चाहे दो कंट्रीस के बीची क्यों ना हो लेकिन उसके दोस्त हमेशा ही बहुती ज़दा एहम भूमी का निबाते हैं और अगर युद बहुती ज़दा आगे बढ़ते हुए हालात और भी ज़दा गरम होते दो दोस्तों चाहिना का साथ देगा नेपाल और इंडिया का साथ बुटान देने वाला है हाला कि दोस्तों एक समय तो ऐसा था जब लग रहा था कि इंडिया और नेपाल के रिष्टे बहुत ही जादा सुधर रहे हैं लेकिन पिछले एक टेट साल में इंडिया और नेपाल के रिष्टे काफी जादा बिगड चुके हैं जिसके चलते हैं इस बात में कोई शकी नहीं ये कि नेपाल उसी कंट्री का साथ देगा जो इंडिया के खिलाफ हो गी और अगर चायना हुआ तो नेपाल तो उनीखी ओर होने वाला है, लेकिन बुटान हमेशा से दोस्तों ये इंडिया का सच्छा दोस्तर है और इंडिया ने दोस्तों इसकी तरकि मेनस सही में बहुत- जादा मदद की है इसलिए कोई शक्की बात ही नहीं कि बुटान इंडिया का साथ देने वाला है अगर हालातों को देखे तो पिछले 5-6 महिने के हालातों को मद्दे नजर रखते हुए ऐसा लगता है कि चाइना का साथ देने वाली जो अगली कंट्री होगी वो होगी दोस्त तो आपके भी दोस्तों अब हौंस में बुलंद हो ही चुके होंगे कि इसराइल अगर इंडिया की तरफ आ जाए जो की आनी है दोस्तों हमारी बेस्ट फ्रेंड है तब तो दोस्तों हर देश हमारे सामने टीकी नहीं पाएगा इसके बाद दोस्तों चाइना को एक और कंट्री एजिप्ट की मदद जरूर मिल सकती है क्योंकि दोस्तों एजिप्ट भी कभी इंडिया का साथ दे दे इसके चांस ही में काफी जादा खम है और पूरे चांस है कि इंडिया चाइना युद में एजिप्ट चाइना का ही साथ लेकिन इसका भी दोस्तों इंडिया के पास एक बहुत ही अच्छा खास और पावरफुल विकलब मौचूद है जैपैन के रूप में और जैपैन से जादा अच्छी लॉयल कंट्री दोस्तों इंडिया को और भला कहां मिलेगी और इंडिया के कही future projects पर काम भी दोस्तों आज के दिन जैपैन ही कर रहा है जैसे कि दोस्तों बुले ट्रेन पर इंडिया के लिए काम जैपैन ही कर रहा है और किसी भी युद्ध में दोस्तों इंडिया के लिए जैपैन की टेक्नोलिजी का होना हाई टेक हत्यारों का होना कितना जरूरी है यह आप जानते हो आलागी दोस्तों हाई टेक हत्यार बनाने में इसराइल का कोई मुकाबला नहीं इसके बाद दोस्तों इस बात में कोई शकी नहीं है कि चाइना का जो साथ देने वाली अग्री कंट्री होगी वो है नॉर्थ कोरिया यानि ताना शाका देश अलगी दोस्तों प्राइम निस्टर नेरेंदर मोदी के संबंद भी कीम योंगुन के साथ बहुत जाधा खराब तो नहीं है लेकिन फिर भी चाइना और नॉर्थ कोरिया बेलकुल एक ही हाथ की दो उंगलियों के बराबरे इसलिए दोस्तों नॉर्थ कोरिया इंडिया की खि प्राइब दोस्तों हर मौके पर इंडिया का साह देने के लिए हमेश्या से ही तयार रहता है फ्राइब यूर्प की बहुत ही जादा पावरफुल कंट्री भी है इसके इलावा अगर नॉर्थ कोरिया दोस्तों उधर है तो क्या हुआ एक और कंट्री हमारे स्पोर्ट में तब ही आजाएगी जब नौर्थ कोरिया इंडिया के खिलाफ होगर ये कंट्री है दोस्तों साउथ कोरिया आप तो जानते हैं नौर्थ कोरिया उधर वे हमेश्या ही जढब बनी रहती है इसमें तो कोई शकी नहीं है लेकिन हमारे लिए अच्छी बात ये है कि इनकी टेक इस नौलिजी में बहुती अवल दर्जे की कंट्री है वहीं दोस्तों चाइना की स्पोर्ट में जो अगली कंट्री आ सकती है वो है इरान इरान दोस्तों इंडो चाइना यूद में किसका साथ देगा सभी को मालुम है चाइना का हाला कि दोस्तों एक फोर भी समय था जब इंडिया और इरान के रिष्टे काफी जड़ा अच्छे हो रहे थे लेकिन इसके बाद जैसे जैसे इंडिया और यूनाइटिड स्टेट्स के रिष्टे अच्छे हुए इंडिया का संबंद इरान से काफी ज़ादा तूट गया इसके इलावा दोस्तों इस यूद में अगली जो कंट्री आएगी हमारा साह देने के लिए वो तो सब इको डरा सकती है गयोंगे दोस्तों अगली जो कंट्री हमारा साह देगी वो है United States of America आप तो जानते हैं दोस्तों आज के दिन पूरे वोल्ड की सबसे ज़दा पावरूल कंट्री अगर कोई है तो वो अमेरिका है और आज के दिन श्पेशली अभी जो पिछले पांच से साथ सालों में इंडिया और अमेरिका के रिष्टे इतने अच्छे हुए हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अमेरिका इंडिया के खिलाफ ही खड़ी हो जाए इसके इलावा दोस्तों सीरिया, लिबनान, कुवेट ये सबी देश भी पाकिस्तान को स्पोर्ट करते हैं जिसके चलते पाकिस्तान चाइना की तरफ है तो यार ये तीनों देश बिना चाइना का ही साथ देने वाले हैं तो वहीं दोस्तों इरान के विरूत जो देश हमेशा बने रहते हैं वो है UAE, सौधी अरेबिया और जॉर्डन इसलिए ये तीनों देश दोस्तों चाइना का नहीं बलकि इंडिया का साह देंगे क्योंकि दोस्तों ये उसी देश का साह देंगे जो इरान के खिलाफ होगा और इरान तो दोस्तों चाइना की तरफ है यह तो दोस्तो वो देश हैं जो सीधे तौर पर ही यूद में एक देश को चूस कर लेंगे जहां तो इंडिया को जहां फिर चाइना को इसके इलाबा पूरी दूनिया में कुछ ऐसे भी देश है जो निट्रल रहेंगे यानि वो चाइना का भी साथ दे सकते हैं और इंडिया का भी लेकिन ऐसा हो सकता है शुरुवाती दिनों में ये किसी का साथ ही ना दे इन में से दोस्तों सबसे पौशन शक्ती है रश्या हाला कि दोस्तो रेशिया के साथ इंडिया के रिष्टे बहुत ही स्ट्रोंग है ये पुरी दुनिया जानती है लेकिन पिछले चार से पांच सालों में रिष्टे हम और भी जादा बेस्ट कर सकते थे जो कि शायद हमने किये नहीं वैसे तो दोस्तो रूस और चाइना के भी संबंद बहुत ही जादा अस्चे है और दूसरी इंडिया खिलाफ जो बात चाती है वो है कि रूस और अमेरिका के संबंद बहुत ही जादा खराब है इसलिए रूस दोस्तो सीधे सीधे चाइना का जरूर साथ देना चाहेगा लेकिन रूस ऐसा नहीं कर पाएगा क्योंकि रूस के संबंद इंडिया के साथ भी बहुत अच्छी है इसलिए दोस्तों रूस अगर चाइना की मदद करे जा फिर इंडिया की मदद करे वो सीधे मदद नहीं करेगा बलकि इंडिरेक्ट मदद कर सकता है इसके इलावा दोस्तों बांगला देश, म्यान, मार और श्री लंका ये तीनों देश भी समय देखते हुए किसी भी देश का साथ दे सकते हैं तो दोस्तों अगर इस साथ से हम पूरा नैलिसिस करें तो इंडिया की तरफ दूनिया के बहुत जादा पाऊरफूल देश हो है अगर कहीं रशिया ने दोस्तों इंडिया का थोड़ा ज़ादा साहत दे दिया फिर तो चाइना को इंडिया के सामने गुटने टेक नहीं पढ़ेंगे लेकिन इसके इलावा भी दोस्तों जो में दो बहुती तगड़े देश है इंडिया की तरफ वो है अमेरिका और आदा बारिया इंडिया का जा चाइना का कमेंट में जरूर बताना